सब्सक्राइब कीजी हमारी यूट्यूब चानल इंडियन देशी घी को और घी से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए गाय का दूद बच्चे, बूढ़े, महिलाए, मरीज सभी के लिए अमरत माना गया है गाय के दूद में फैट कम होता है ये कुलिस्ट्रॉल नहीं बढ़ाता इसमें विटमिन और मिनरल्स उचत मातरा में होते हैं डॉक्टर्स भी इस दूद के धेरो फायदे बताते हैं गाय के दूद की तरह गाय के दूद से बना देसी घी भी सेहत मन होता है दूद की तरह देसी घी खाने वाले भी एनरजी से भरपूर होते हैं और साथ ही इससे मिलने वाले दूसरे फायदों का भी लाव उठाते हैं आयुरुवेद में देसी खी का प्रियोग लंबे समय से होता आ रहा है कई तरह की दूसरे मसालों के साथ भी इसका प्रियोग किया जाता रहा है देसी घी सिर से लेकर पाउं तक के लिए फायदे मन्द है इस वीडियो में जानिए रात को देसी घी का प्रियोग करने से आपको क्या-क्या फायदे हो सकते है क्या आप खराटों से परिशान है अगर जवाब हाँ है तो रात को सोने से पहले हलका गुन-गुना करके एक-एक बून देसी घी नाक में डाल कर सोए आप ये खराटों की प्राबलम दूर हो जाएगी देसी घीश वसंतंत्रों की भ्याध्यों को दूर करता है खराटे की समस्या धीरे-धीरे एक दम खत्म करता है आपको नींद अच्छी आती है और आप आने वाले दिन में एक दम फ्रेश रहते है यादाज बढ़ाता है सोते समय बच्चों की दोनु नासिकाओं में देसी घाए का घीर दो दो बूट डालने से बच्चों की यादाज बढ़ती है यह बच्चों की मैमोरी पावर को दो गुना तेजी से बढ़ाता है और दिमाग को तेज करता है इसके साथ ही concentration power भी मजबूत होती है तनाव दूर होता है देशीगी को नाक में डालकर सोने से आप किसी भी मानसिक तनाव से मुप्ति पा सकते हैं रोजाना सोने से पहले देशीगी की कुछ भूदे नाक में डालकर सोने आपको बहुत लाब होगा या आपके माईगरेन और पुराने सिर्दर्द की समस्या को भी दूर करता है पुराने जुकाम सिराहत लंबे समय से जुकाम से परिशान है और दवाईों से कोई फर्क नहीं पढ़ रहा तो रात को रोजाना गाय का घी नाक में डालकर सो जाए इसके लगातार इस्तमाल से जुकाम सिराहत पाई जा सकती है गरबती महिलाएं भी कर सकती है से बर जियान गरबती महिलाओं में कब्स की समस्या ağam हो जाती है इसकी वज़स से पेट में दर्द और एठन महसूस होती है रात को सोने से पहले एक गिलास गुनगुने पानी में एक चमच देसी घी मिलाकर पीने से आराम मिलता है नीद अच्छी आती है और सुबह पेट भी एक दम सही रहता है सोने से पहले देसी घी में हींग मिलाकर नाबी के अंदर और चारो और इसे लगाने से पेट को बहुत आराम मिलता है गैस की प्रॉब्लम से मुक्ति मिलती है और अगर पेट में भारी पन लग रहा हो तो उसमें भी आराम मिलता है देसी घी और काले मिर्च खासी और छाती में जमे कफने अगर आपको परिशान कर रखा है तो देसीगी में काली मिर्च का पाउडर मिला कर इसे उंगली से चाटे इसे खाने से गले की परिशानी दूर होती है और गले में हो रहे दर्द में भी तुरंत आराम मिलता है देसीगी से जुड़ी और जानकारी के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर दियर लिंक पर जरूर चाहें और देसीगी प्रात करने के लिए अंत में दियर लिंक पर विज़र्ट जरूर करें इस से शुद देसीगी आपको कही और नहीं मिलेगा झाल झाल